सुसाशन, विकास और जनकल्याड यही है हमारी पहचार एक रिपिटेशन का कल्चर रहा है अनुवाज जी के कॉंग्रेस आती है फिर बीजेपी आती है कॉंग्रेस उस पे दाओ भी लगा रही है प्लान मंतरी ने भी बोला तो क्या ये ट्रेंग बदलेगा इस बार उत्राखंड उत्तरपरदेश मनिपुर गोवा सब में फिर हमारी सरकारे बनी तो अब की बार भी बनेगी हिमाचर परदेश और गुजरात में भी होगा क्योंकि सुसाशन, विकास और जनकल्याड के बहुत काम हुए है देखिए 10 साल केंदर में कॉंग्रीस की सरकारे रही, 10 साल राज्ये में कॉंग्रीस की सरकारे रही वापिस करने वाले भी OPS को यही थे NPS को लागू करने वाले भी Congress Party ही थी ये चाहते तो पहले भी कर लेते इन्होंने ना कहीं किया है इनको जूटे वाट दे करने की आदत है और फिर पूरे नहीं करते हिमाचल में 2003 में भी और 2012 में भी इन्होंने पहले कहा कि हम हर घर से एक व्यक्ति को रोजगार देंगे नहीं दिया फिर उन्हें कहा बिरोजगारी भत्तिया देंगे नहीं दिया पंजाब राज्यस्तान और बाकी राज्यों में इन्होंने करजे माफ करने की बात कही थी किसानों को वो भी नहीं किया है तो जंता कॉंगरिस का असली चेहरा जानती है कि जूटे वाइदे करते हैं फिर पूरे नहीं लड़ रहे हैं इससे कमी खलती है लेकिन राजनीतिक शेतर में मुद्दों पर चुनाव लड़ा जाता है नीतियों पर चुनाव लड़ा जाता है विचारधारा पर चुनाव लड़ा जाता है उपलबदियों पर चुनाव लड़ा जाता है और भारती अंता पार्ट रहे हुए। जंता है। शायद उनको जंता के उपर भरोसा कम होगा। थ THIS हूं कि तोंकि जंता जनारधन ही सब कुछ है। निश्चत तौर पर बारती यंता पार्टी ने जो शांदर काम परदेश देश में किया है। उस पर मोहर जंता लगाएगी और फिर एक बार सेवा करने का अफसर देंगे अगर पार्टी को वोट देंगे जो सरकार बना रही है तब ही लाब होगा तब ही जाकर जनकल्यान की नीतियां भी जन जन तक पहुंच पाएंगी विकासकार भी हो पाएंगे कि लोगुने कॉंग्रेस की सरकार को देखा कि जब कॉंग्रेस 2012 से सत्रा तक रज्य में थी नहीं यह तब कुछ जेुच पाई जब केंदर में कॉंगरिस की सरकार थी हिमाचल का विशेश राज्य का दर्जा चीन लिया एंडसीरिल पैकेज को कम कर दिया अटर्टर्नल का काम स्लो-डावन करवा दिया और जब मोधी जी के सरकार 2014 में बनी तो मोदी जी ने विशेश राज्य का दर्जा हिमाचल को वापिस दिया अब बल्क ड्रग पार्क मेडिकल डिवाइस पार्क जैसे बड़े निवेश यहां पर होने जा रहे हैं जहां चाली सार लोगों को रोजगार के अफसर भी मिलेंगे दूसरी और जो रेलवे के काम भी कॉंग्रेस शुरू नहीं करवा पाई तो जनता के जहन में कहीं न कहीं बात रहती है कि मोदी जी ने तो देने में कोई कमिनी रखी कि इंदर सरकार का पूरा सही योग मिला लेकिन राज्य की सरकार कॉंग्रेस की उसमें विफल रही इनको लागू करने इसलिए 2017 में इनोंने सरकार बदली थी और अब की बार रिवाज बदलेंगे हम पहले से ज्यादा सीटे हमिरपूर संसीरियक शेतर में भी जितेंगे और हिमाचल परदेश में पहले से ज्यादा सीटे जितकर फिर भाटपा की सरकार में चलिए हुआ हुआ है